प्रेस कॉन्फरेंस पर एक फ़नी इंसिडेंट हुए जब एक रिपोर्टर ने मुन्रो से पूछा है असलाम अलेकुम वेलकम बैक तो मैं चैनल और जिस तरह चाहत अली ने कहा था ये जो प्यारा पी एक जल है असलाम वान ने दूसरी दफा टूहंडड़ प्लस चैस किया इस सीजन में और इस सीजन में रन्स ज्यादा स्कोर हो रहे हैं एक फास्टर रेट के साथ जो गेम की ब्यूटी को बढ़ाते हैं स्टेंडिंग चेस भाई असलाम वाद चब रेटिंग स्टार्ट होई मुलतान की आज शान मसूद ने अच्छी निंग खेली 75 और 50 रिजवान जल्दी आउट होगे लेकिन अपना काम करके आउट होगे मैं कहना चाहूँगा कि इस तरह की इनिंग बेतर है कि वो गेम को डीप लेकर जाए और स्लो खेलें इसके बेतर है कि यही इठाना बॉले खेलके अब अपने 30 रन करके साइड पे हो जो यह ज्यादा बेतर है टीम के लिए क्लिए इसमें टीम का फायदा होता है बॉलें भी की पावर रेटिंग की है और मजा है उसकी निंग को देखके मुलतान जितना स्कोर चाहती थी उतना नहीं हुआ वह आखरी डेथ बॉलिंग अच्छी की वसीम जुनियर ने आखरी ओवर बहुत अच्छा किया सरफ 6 रहन पड़े 205 वस नाट वट मुलतान वुडव लाइक को एक हाई स्कोरिंग गेम है जिसमें 400 प्लस रन हुए है दोनर साइड ने 200 प्लस की है और पावर रेटिंग ही पावर रेटिंग हुई है उसमें उस मैच में शदाब के फिगर्स आउट स्टेंडिंग है टू फॉर टूंटी द्री जिसमें एक मेड़न ओवर भी आता है त तो आज उसने सारों के मुझ बंद की है अपनी परफॉरमंस से अपने बैट से अपने बाल से तो इट वस गुड डे गुड आउटिंग फॉर शदाब खान असलामबाद के मैंने जिस तरह बता है कि माइनर सी कॉंट्रिबूशन थी गुरबाज ने एक स्टार्ट लिया टोटली ओफ कलर दिखाई दिये सेवन बॉल्स वन रॉन मुन्रो आज फिर फॉरम में दिखाई दिये कम बॉलें फेस की और ज्यादा स्कोर के 21 बॉल पर 40 किया शदाब खान की क्रूशल इनिंग थी पावर रेटिंग चब चाही थी तो उनसे पावर रेटिंग हो रही थी चके भी लगाए चोके भी लगाए आउट वो घलत टाइम पे हो गए हैं खुद भी फ्रस्टेटेटेड थे जब आउट होए हैं लेकिन अच्छी इनिंग खेले थे फेटिफोर ऑफ्रस्टेएफिय और फिरिफटेट ही उनसे खेले थे खेले रही थे आउट हुए हैं आउट इसान एकि वूटी सी निपन हुई थी इनसाइड एज लगा और पेस भी वन फिटी पूट रहा सहिंगा कि मैं और फाहीम अशिरफ को मैं थूज्चन करना चाह जेम को डीप लेके गे और आखरी ओवर में 18 आज तक PSL की हिस्ट्री में चेज नहीं हुआ लास्ट येर खुश्टिल ने 16 चेज गिया था हारी सरुफ के ओवर बे चार चोके लगाया थे चार बॉलों पे आखरी ओवर बहुत अच्छा फिनिश किया एक च्छका तीन चोके और जो डबल भी लिये वह भी बहुत क्रूशल थी वह बंती सिंगल थी लेकिन उन्हेंने रनिंग की मिस्फिल्ड हुई और उसका फायदा उठाया एक एक एक्स्टर रन लिया तो एक रिस्पॉंसिबल और एक मेगनिफिसेंट नॉक थी कम बॉलों पर ज्यादा रन करने थे और उसने कर लिये ज्यादा वह ओवर स्लैली बेटनी करते काम रहे हैं मैज जिताने के बाद भी फिनिश करने के बाद भी काम थे और बॉलिंग में भी उन्हें एक फिकेट ली और वह अच्छा एकनॉमि अच्छा एक रिप्लाए दिया है जिसके विजह से एवरीवन बॉर्स आउट लॉफिंग इन फ्रेस कांफर्स हॉल उसके लावा इसलामबाद को कंग्रेजुलेशन्स के उन्होंने एक और मैच जीता लहोर और इसलामबाद दोनों आठ में से छे मैच जीते हैं और पॉब है कि उन्होंने मैच खेलने हैं तो अगर वो फॉर विंस कंप्लीट कर लें तो क्या पता वो आ सकते हैं लेकिन चांसे कम हैं लेकिन हैं चांसे जरूर मुलतान पिशावर कोईटा इन में से एक ने बाइर होना है मुलतान भी प्रॉपर्ली कौलिफाइनी की और फर्स्ट मै पावर रेटिंग 44 पे थे तो 26 वाल पे उन्होंने 50 की चक्का मारा राशिद खान को उनके पहले यूवर में तो इट वस टोटली आउटसेंडिंग बाबर थोड़ा स्लो खेले लेकिन उनको जरूरत नहीं थी तेज खेलने की क्योंकि दूसरे एंड से हार कोई पावर शहीन है स्टेप डप ऐस बैटर इस वेल उनके फादर भी आये थे उन्होंने और विकेट से ली 31 रन देके और आउटसेंडिंग नॉक खेली उन्होंने 50 की इस फिर्स 50 इंटी 20 52 ऑफ 36 और सेंटले 62 ऑफ 37 फाइट अच्छी की लेकिन टार्गेट बहुत उनकी रीच से गया तो सी गाजिन मैं नेक्स वीड़ बड़ इस वीड़ बड़